Hello guys, welcome to Arsstudypoint channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे। आज का ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम Budget 2021 से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ये वीडियो सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में हम सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम Budget 2021 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट को डिस्कस करेंगे। सो गाइज, आप सभी हमारे साथ शुरू से अंत तक जुड़े रहिए ताकि आपका कोई भी पॉइंट मिस ना हो पाए, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्वेश्चन देखते हैं। गणतंत्र भारत का पहला Budget कब पेश किया गया था? ऑप्शन 28 फरवरी 1950 को, 25 फरवरी 1950 को या 15 फरवरी 1951 को या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 28 फरवरी 1950 को। ध्यान रखिएगा, गणतंत्र भारत का पहला Budget 28 फरवरी 1950 को पेश किया गया था। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, गणतंत्र भारत का पहला Budget किसने पेश किया था? ऑप्शन है पंडित जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल या जॉन मथाई। इसका आंसर होगा option number D, John Mathai. ध्यान रखिएगा, गणतंत्र भारत का पहला Budget जॉन मथाई ने पेश किया था। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, भारतीय Budget व्यवस्था का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन है इंदिरा गांधी को, जॉन मथाई को, जेम्स विल्सन को या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा option number C, James Wilson को। ध्यान रखिएगा, भारतीय Budget का Budget व्यवस्था का जनक जेम्स विल्सन को कहा जाता है। अब देखते हैं next question. Next next question है, भारत में पहला Budget कब पेश किया गया था? ऑप्शन है 1 फरवरी 1860 को, 1 फरवरी 1856 को, 18 फरवरी 1860 को या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा 18 फरवरी 1860 को, ऑप्शन नंबर सी। ध्यान रखिएगा, भारत में पहला Budget 18 फरवरी 1860 को पेश किया गया था। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, भारत में पहला Budget किसने पेश किया था? ऑप्शन है जॉन मथाई ने, जेम्स विल्सन ने, मोरारजी देसाई ने या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा option number B, James Wilson को। और ध्यान रखिएगा, भारत में Budget का जनक जेम्स विल्सन को ही कहा जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, सबसे अधिक बार Budget पेश करने का रिकॉर्ड किसके नाम है? ऑप्शन है पंडित जवाहरलाल नेहरू, मोरारजी देसाई, निर्मला सीतारमन या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मोरारजी देसाई। और ध्यान रखिएगा, मोरारजी देसाई ने लगभग दस बार Budget पेश किया है, जिसमें से छः बार वित्त मंत्री पद पर रहते हुए और चार बार उप प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, Budget शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ऑप्शन है फ्रेंच, लेटिन, हिंदी या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, फ्रेंच। ध्यान रखिएगा, Budget शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच भाषा से हुई है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, Budget शब्द का अर्थ क्या होता है? Budget शब्द का अर्थ चमड़े का थैला होता है। ऑप्शन नंबर बी। ध्यान रखिएगा, Budget शब्द का अर्थ चमड़े का थैला होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत का पहला Budget कब पेश किया गया था? ऑप्शन है छब्बीस जनवरी 1950 को, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, 26 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को या 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। ध्यान रखिएगा, स्वतंत्र भारत का पहला Budget 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को पेश किया गया था। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत का पहला Budget किसने पेश किया था? ऑप्शन है सन्मुखम चेट्टी ने, मोरारजी देसाई ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने या सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सन्मुखम चेट्टी ने। ध्यान रखिएगा, स्वतंत्र भारत का पहला Budget सन्मुखम चेट्टी ने पेश किया था। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, भारत के कितने प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री रहते हुए Budget पेश किया है? ऑप्शन है एक, दो, तीन या चार। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तीन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, भारत के किन प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री रहते हुए Budget पेश किया है? ऑप्शन है राजीव गांधी, इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू या उपर्युक्त सभी। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। ध्यान रखिएगा, भारत के तीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी, इंदिरा गांधी और जवाहरलाल नेहरू ने प्रधानमंत्री रहते हुए Budget पेश किया है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, हमारे देश की पहली महिला वित्त मंत्री कौन है? ऑप्शन निर्मला सीतारमन, सुषमा स्वराज, सोनिया गांधी या इंदिरा गांधी। इसका आंसर होगा option number D, Indira Gandhi. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, हमारे देश की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? ऑप्शन है निर्मला सीतारमन, सोनिया गांधी, इंदिरा गांधी या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, निर्मला सीतारमन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, भारत के इतिहास में पहली बार पेपरलेस Budget कब पेश किया गया है? ऑप्शन है 2019, 2020, 2021 या 2014। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 2021। ध्यान रखिएगा, हाल ही में 2021 में 1 फरवरी को भारत के इतिहास में पहली बार पेपरलेस Budget पेश किया गया निर्मला सीतारमन के द्वारा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, Budget 2021 किस वित्तीय वर्ष के लिए पेश हुआ है? ऑप्शन है 2020-21, 2019-20, 2021 से 22 या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा सी, 2021 से 22 तक के लिए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, केंद्रीय Budget 2021-22 को संसद में किसने पेश किया है? ऑप्शन है नरेंद्र सिंह तोमर, निर्मला सीतारमन, अमित शाह या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, निर्मला सीतारमन। ध्यान रखिएगा, निर्मला सीतारमन हमारी वित्त मंत्री हैं, इन्होंने ही केंद्रीय Budget 2021-22 को संसद में पेपरलेस पेश किया। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, केंद्रीय Budget 2021-22 को संसद में कब पेश किया गया है? ऑप्शन है 1 फरवरी, 2 फरवरी, 31 जनवरी या 26 जनवरी। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 1 फरवरी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में Budget शब्द का प्रयोग हुआ है? ऑप्शन है अनुच्छेद 370, अनुच्छेद 212, अनुच्छेद 99 या किसी भी अनुच्छेद में नहीं। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, किसी भी अनुच्छेद में नहीं। ध्यान रखिएगा, संविधान के किसी भी अनुच्छेद में Budget शब्द का प्रयोग नहीं हुआ है, बल्कि Budget शब्द के जगह पे किसी और शब्द का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में Budget शब्द की जगह क्या प्रयोग हुआ है? ऑप्शन है वार्षिक वित्तीय विवरण, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट या उपर्युक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उपर्युक्त दोनों। ध्यान रखिएगा, संविधान में Budget शब्द की जगह वार्षिक वित्तीय विवरण और एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, इन दोनों का प्रयोग किया गया है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, वार्षिक वित्तीय विवरण का जिक्र संविधान के किस अनुच्छेद में है? ऑप्शन है अनुच्छेद 112, अनुच्छेद 118, अनुच्छेद 99 या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 112। फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, वार्षिक वित्तीय विवरण जिसका जिक्र संविधान में Budget की जगह पर किया गया है उसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 112 में उपस्थित है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम Budget 2021 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट को डिस्कस कर लेते हैं जो कि हमारी महिला वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने संसद में कहा था।
कोविड नाइन्टीन के लिए पैंतीस हजार करोड़ रुपए दिए जाएंगे और जल जीवन मिशन शहरी लॉन्च होगा। इसके तहत दो दशमलव आठ छः करोड़ घरों को नल कनेक्शन दिए जाएंगे। पाँच साल में लगभग दो दशमलव आठ सात लाख करोड़ रुपए खर्च होंगे। हेल्थ सेक्टर पर निवेश को बढ़ाया जा रहा है। पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना शुरू होगी। छः साल में चौंसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए खर्च होंगे। सत्रह नए पब्लिक हेल्थ यूनिट शुरू होंगे। देश में लगभग पचहत्तर हजार नए हेल्थ सेंटर बनाए जाएंगे और छः सौ दो ब्लॉक में क्रिटिकल केयर अस्पताल भी बनाया जाएगा। National nursing and midwifery commission का निर्माण किया जाएगा। और फ्रेंड्स, निर्मला सीतारमन जी ने कहा था सप्लीमेंट्री पोषण कार्यक्रम और पोषण अभियान का विलय होगा और मिशन 2.0 की शुरुआत होगी। मिशन पोषण 2.0 की शुरुआत की जाएगी। जनसंख्या की गणना डिजिटली होगी। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, हमारे देश में पहली बार जनसंख्या की गणना डिजिटली होगी, जो देश की पहली डिजिटल गणना होगी। पचहत्तर वर्ष से अधिक उम्र के ऐसे सीनियर सिटीजन जो केवल पेंशन और जमा से ब्याज पाते हैं, उन्हें टैक्स से राहत मिलेगी। ग्यारह लाख इकतालीस हजार छः सौ छिहत्तर करोड़ रुपए स्वच्छ भारत मिशन 2.0 अर्बन पर खर्च होंगे। ध्यान रखिएगा, ग्यारह लाख इकतालीस हजार छः सौ छिहत्तर करोड़ रुपए स्वच्छ भारत मिशन 2.0 अर्बन पर खर्च होंगे। ये सभी आंकड़े आप ध्यान में रखिएगा क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। रेलवे के लिए राष्ट्रीय रेल योजना 2030 लागू किया जाएगा। ध्यान रखिएगा, रेलवे के लिए राष्ट्रीय रेल योजना 2030 लागू किया जाएगा, ऐसा निर्मला सीतारमन जी ने Budget पेश करते हुए कहा है। चार नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी का निर्माण किया जाएगा। वॉलेंट्री स्क्रैपिंग पॉलिसी का ऐलान किया गया है, जिसके तहत 20 साल पर्सनल व्हीकल, 15 साल कमर्शियल व्हीकल पुराने यानी अनफिट माने जाएंगे। सौ से अधिक नए सैनिक स्कूल खोले जाएंगे। ध्यान रखिएगा, सौ से अधिक नए सैनिक स्कूल खोले जाएंगे। 2021-22 वित्त वर्ष में वित्तीय घाटा जीडीपी का छः दशमलव आठ फीसदी रहने का अनुमान है, जबकि 2020-21 में वित्तीय घाटा 9.5 फीसदी रहा है। लेह में नया केंद्रीय विश्वविद्यालय खोला जाएगा। शहरी स्वच्छ भारत मिशन 2.0 की शुरुआत होगी। शहरी स्वच्छ भारत मिशन 2.0 को 2021 से पाँच वर्ष की अवधि में एक लाख इकतालीस हजार छः सौ अठहत्तर करोड़ रुपए की कुल वित्तीय आवंटन से कार्यान्वित किया जाएगा। आगे निर्मला सीतारमन जी ने कहा था, अभी तक पांच राज्यों तक सीमित न्यूमोकॉकल वैक्सीन की सुविधा थी, अब पूरे देश में होगी। इससे सालाना लगभग पचास हजार बच्चों की मृत्यु को टाला जा सकेगा।
मोबाइल फ़ोन के कुछ पार्ट्स पर अब शून्य की बजाय 2.5 फीसदी कस्टम ड्यूटी होगी। कॉपर पर ड्यूटी घटाकर 2.5 फीसदी, स्टील पर कस्टम ड्यूटी घटाकर 7.5 फीसदी, अब स्टील स्क्रू पर 10 की बजाय 15 फीसदी की ड्यूटी होगी। कॉटन पर भी कस्टम ड्यूटी बढ़ाकर 10 फीसदी कर दी गई है। आगे उन्होंने कहा था, एयर क्लीन के लिए पाँच साल में 2000 करोड़ रुपए दिए जाएंगे और mega investment textile park scheme launch होगी, जिसके तहत सात टेक्सटाइल पार्क तीन साल में बनाए जाएंगे। परिवहन मंत्रालय को एक दशमलव एक आठ लाख करोड़ रुपए दिए जाएंगे। और वायु प्रदूषण की बढ़ती समस्या से निपटने के लिए 10 लाख से अधिक आबादी वाले 42 शहरी केंद्रों के लिए 2217 करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे। निर्मला सीतारमन जी ने आगे कहा था, मेट्रो के लिए ग्यारह हजार करोड़ रुपए का प्रस्ताव, इसमें दो तरह की मेट्रो सेवा शुरू होगी, पहली मेट्रो लाइट और दूसरी मेट्रो नियो सेवा। और पब्लिक बस के लिए अठारह हजार करोड़ रुपए का प्रस्ताव दिया गया है। बिजली को लेकर के बहुत बड़ा ऐलान किया गया है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, ग्राहक बिजली कंपनी अब खुद चुन सकेगा। वित्त वर्ष 2021-22 में पीपीपी मोड में प्रमुख बंदरगाहों द्वारा पेश किए जाने वाले सात करोड़ से अधिक की सात बंदरगाह परियोजनाएं को भी शामिल किया गया है इस बार के Budget में। ध्यान रखिएगा, वित्त वर्ष 2021-22 में पीपीपी मोड में प्रमुख बंदरगाहों द्वारा पेश किए जाने वाले सात करोड़ से अधिक की सात बंदरगाह परियोजनाएं हैं। गोल्ड एक्सचेंज के लिए सेबी रेगुलेटर होगा, ध्यान रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। गोल्ड एक्सचेंज के लिए अब सेबी रेगुलेटर होगा। और रेलवे के लिए एक लाख दस हजार पचपन करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे। रेलवे में मेक इन इंडिया पर जोर दिया जाएगा। अगले साल पचासी सौ किलोमीटर सड़क का निर्माण होगा, जिसमें पश्चिम बंगाल में नई सड़कों के लिए पच्चीस हजार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं और असम में सड़कों के लिए पैंतीस हजार करोड़ रुपए, कोलकाता सिलीगुड़ी रोड का अपग्रेडेशन होगा। तमिलनाडु में हाईवे के लिए एक लाख करोड़ रुपए दिए गए हैं और कन्याकुमारी कन्याकुमारी कॉरिडोर के लिए लगभग पैंसठ हजार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। और उज्ज्वला स्कीम से एक करोड़ परिवार और जोड़े जाएंगे और सौ नए शहर को गैस वितरण से जोड़ा जाएगा।
और ध्यान रखिएगा, इंश्योरेंस एक्ट 1938 में संशोधन किया गया है। इसके तहत इंश्योरेंस कंपनी में चौहत्तर प्रतिशत एफ डी आई को अनुमति दी गई है। सरकारी बैंकों की दो बीस हजार करोड़ की मदद दी गई है। ध्यान रखिएगा, सरकारी बैंकों की बीस हजार करोड़ रुपए की मदद की गई है। और डूबे कर्जों को लेकर सरकार का बहुत बड़ा ऐलान किया गया है। डूबे कर्जों पर मैनेजमेंट कंपनी बनेगी और बैंक डूबने पर अब एक लाख रुपए की जगह पाँच लाख रुपए तक की रकम मिलेंगे। इस बार का Budget अर्थात Budget 2021 छह स्तंभों पर टिका है, जो कि इस प्रकार है। पहला है स्वास्थ्य और कल्याण, दूसरा है भौतिक और वित्तीय पूंजी और अवसंरचना, तीसरा है आकांक्षी भारत के लिए समावेशी विकास, चौथा है मानव पूंजी में नवजीवन का संचार करना, पांचवा है नवाचार अनुसंधान और विकास, और छठा है न्यूनतम सरकार और अधिकतम शासन। और ध्यान रखिएगा, Budget 2021 में कहा गया है कृषि उत्पाद के निर्यात में 22 और उत्पाद शामिल होंगे। और स्वामित्व योजना के तहत 1.8 लाख लोगों को कार्ड मिला है। 2021 में सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को इसके दायरे में लाया जाएगा। सभी मजदूरों को न्यूनतम वेतन दिया जाएगा और माइक्रो इरिगेशन फंड के लिए पाँच हजार करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे। प्रवासी मजदूरों के लिए खाद्य सुरक्षा योजना और 750 एकलव्य रेजिडेंशियल स्कूल आदिवासी इलाकों में बनेंगे। एक हज़ार करोड़ रुपए टी वर्कर्स के लिए स्पेशल स्कीम के जरिए दिया जाएगा। इसका फायदा असम और पश्चिम बंगाल का टी वर्कर्स को मिलेगा। आगे Budget में कहा गया था, हाउसिंग लोन पर मिली 1.5 लाख तक की अतिरिक्त राहत को और एक साल के लिए बढ़ाया जा रहा है। डिजिटल पेमेंट को प्रमोट करने के लिए इंसेंटिव, इंसेंटिव स्कीम का ऐलान किया गया है और जिसमें 1500 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। बीमा क्षेत्र में चौहत्तर फीसदी तक एफडीआई, अब इंश्योरेंस क्षेत्र में चौहत्तर फीसदी तक एफडीआई, जबकि पहले यहाँ पर सिर्फ उनचास फीसदी तक की ही इजाज़त थी। पंद्रह हजार से अधिक स्कूलों में गुणवत्ता में सुधार किया जाएगा। और Budget के लिए यूनियन Budget नाम का एक मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया गया है। इस ऐप पर Budget से जुड़े दस्तावेज मौजूद रहेंगे। आप प्ले स्टोर से यूनियन Budget ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। दिसंबर 2023 तक सभी ब्रॉडगेज लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन किया जाएगा। ध्यान रखिएगा, दिसंबर 2023 तक सभी ब्रॉडगेज लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन किया जाएगा।
गांव में इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत करने के लिए चालीस हज़ार करोड़ रुपए दिए गए हैं और 2021-22 में खेती के लिए 16.5 लाख करोड़ रुपए का कर्ज दिया जाएगा। ध्यान रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है पॉइंट। 2021-22 में खेती के लिए 16.5 लाख करोड़ रुपए का कर्ज दिया जाएगा और ऑपरेशन ग्रीन स्कीम में जल्द खराब होने वाली 22 फसलें शामिल की जाएंगी। कोची, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप और पेटुआ घाट जैसे शहरों में पांच बड़े फिशिंग हार्बर बनेंगे। एक हज़ार और मंडियों में इलेक्ट्रॉनिक तरीके से कारोबार शुरू किए जाएंगे। मंडियों को इंटरनेट से जोड़ा जाएगा। उच्च शिक्षा आयोग का गठन होगा और शिक्षा का कुल बजट इस बार तिरानवे हज़ार दो सौ चौबीस करोड़ रुपया किया गया है। ये कुल बजट का आठ प्रतिशत है। आगे देखते हैं। आगे बजट में कहा गया था आदिवासी बच्चों के लिए पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप लाई जाएगी और अनुसूचित जाति के चार करोड़ बच्चों के लिए छः साल में पैंतीस हज़ार दो सौ उन्नीस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। Thank you दोस्तों, ये था दो, बजट 2021 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।